यह दो अलग अलग तरह की जगे हैं, गुप्तकाशी और तपोवन तपोवन में हो सकता है कि जादा उजाई में होने के कारण आपका सिर चक्राने लगा इस जगे को बहुत से दिव्वे महापुरुशों की कृपा प्राप्त हुई है वो जहां भी जाते हैं, वहां अपने अंडे छोड़ देते हैं यही उनके जीने का तरीका है अब अगर आप अपने अंडे मुंबई या नियॉर्क सिटी या कहीं और छोड़ते हैं तो लोग उसे कुचल कर चल देंगे क्योंकि उनमें ये पहचानने की शमता नहीं होगी कि वहां क्या छोड़ा गया है तो योगी भी ऐसे लोग जिन पर एक ऐसे आयाम को संभालने का सौभाग्य और बोज होता है जो आम लोगों के अनुभव में नहीं है वे जहां भी उठते बैठते हैं वे अपने अंडे छोड़ देते हैं लेकिन वे हमेशा पहाडों पर क्यों जाते हैं कुछ स्थान पवित्र स्थानों के रूप में इसलिए चिनहित किये जाते हैं ताकि वहां वे अंडे कुछले न जाएं बलकि उनका अनुभव किया जाए और उपयोग किया जाए ताकि उनसे कुछ उड़ निकले तो वे ऐसे स्थानों को चुनते हैं तपोवन ऐसा ही एक पक्षियों का घोसला रहा जिसमें अनेक योगियों ने अंडे देना चुना लेकिन अंडों का सबसे बड़ा संग्रः शायद केदार नात में है केदार में हर तरह की पक्षियों ने अपने अंडे दिये और वे सब आपस में घुल मिल गए तो अगर आपको एक खास तरह से दिक्षा दी गई है तो आप अनुभव के एक खास आयाम के प्रति खुल जाते हैं वहाँ ऐसी बहुत सी चीज़े हैं जिनके प्रति अभी आप खुले नहीं है लेकिन अगर आपको एक खास तरह से दिक्षित किया जाए तो आप उस आयाम के प्रति खुल जाते है भारत में मंदिर बनाने का आधार भी बस यही है वहाँ एक खास तरह कांडा दिया गया है और आपको एक खास तरह से उस तक अपनी पहुँच बनानी है हर देवता के लिए एक विशेश प्रक्रिया होती है ताकि आप उस आयाम का नुभव कर सकें गुप्तकाशी पूरी तरह से अगस्ति मुनी के काम करने के तरीके पर आधारित है जो कि विशुद्ध क्रिया है 100% उर्जा का कारे कोई दूसरी चीज नहीं, कोई मंत्र नहीं, कोई तंत्र नहीं, कुछ नहीं ये 100% उर्जा का काम है मैं भी ऐसा ही हूँ, मैं बस यहीं जानता हूँ मैं जीवन को एक से दूसरे आयाम में रुपांत्रित कर सकता हूँ बस उर्जा के आधार पर मैं कोई मंत्र नहीं जानता, कोई अनुष्ठान नहीं जानता, कुछ भी नहीं जानता किसी भी अनुष्ठान के बिना बस उर्जा को एक से दूसरे आयाम में रुपांत्रित कर दिया जाता है काशी पवित्र नगरियों में भी सबसे पवित्र है ये ज्ञान प्राप्ति की प्राचीनतम नगरियों में से एक रही है ये वो स्थान था जहां कभी एक साथ सैक्डो प्रबुद्ध महापुरुष रहा करते थे आप किसी भी सडक में जाएं आपकी भेट वहाँ एक ज्ञानोदित महापुरुष से हो जाती तो इस संस्कृति में ये परंपरा बन गई अगर आप मरना चाहें तो आपको काशी में मरना चाहिए काशी में मरते हैं तो मोक्ष मिलने की गारिंटी है क्योंकि वहाँ इतने सारे प्रबुद्ध जन रहते हैं वे हर रोज गंगा में सनान करने के लिए आते हैं आप बस उनके दर्शन कर लीजे जब वो देखेंगे कि आपका समय निकट है तो वो निश्चित रूप से आपकी मदद करेंगे और आप पार हो जाएंगे इसलिए आज भी यही माना जाता है कि एक उम्र होने के बाद लोग काशी चले जाते हैं और वहाँ मरने का इंतजार करते हैं ऐसी परंपरा इसलिए बनी है क्योंकि हर पीड़ी ने काशी में सैकडो प्रबुद महापुरुशों को रहते देखा और ये स्थान ज्यान प्राप्ती का महानतम स्थान बन गया तो काशी का मतलब है कि ये पवित्रों में भी पवित्र है तो वो मुख्य काशी है आज सुबह हम जहां से निकले वो उत्तर काशी है उत्तर काशी का मतलब है उत्तरी काशी उस दिन हम केदार के बाद जहां गय थे वो गुप्त काशी है यानि किसी को उसके बारे में पता नहीं चलना चाहिए इन सभी काशियों में बहुत शक्तिशाली, लिंग हैं, जिन्हें जोतिर लिंग कहते हैं ये स्वैम्भू हैं, इन्हें किसी ने नहीं बनाया ये खुद अपने आप बने, ये धर्ती से लिंग के रूप में बाहर निकले लोगों ने इन्हें पहचाना और इनके उपर जरूरी काम करके इन्हें बहुत शक्तिशाली बना दिया